हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे Exercise 15.1 का क्वेश्चन नंबर 11। 11 क्वेश्चन क्या था? Gopi buys a fish from a shop for his aquarium. The shopkeeper takes out one fish at random from a tank containing 5 male fish and 8 female fish. Figure दी हुई थी साथ में। What is the probability that the fish taken out is a female fish? Male fish, male fish की प्रोबेबिलिटी बतानी थी हमें। तो हम सबसे पहले लिखते हैं जो हमारे पास गिवन होता है। गिवन क्या था सबसे पहले हमारे पास? नंबर ऑफ मेल फिश। अब मेल फिश कितनी थी हमारे पास? 5। उसके बाद हम लिखेंगे नंबर ऑफ फीमेल फिश। तो फीमेल फिश कितनी थी हमारे पास? 8। अब दोनों का टोटल, तो टोटल फिश कितनी आ गई हमारे पास? टोटल फिशेज होगी 5 प्लस 8, मेल और फीमेल दोनों को ऐड करके कितना आ गया हमारे पास? 13। अब हमें बोला था प्रोबेबिलिटी निकालनी थी किसकी? मेल फिशेस की। तो लिखेंगे probability of getting male fish. तो फॉर्मूला क्या होता था हमारे पास? Number of favourable outcome, favourable outcome upon total number of outcome, total number of outcomes. अब देखो probability of getting male fish फिर से वही आ जाएगा, probability of getting male fish. तो number of favourable outcome, number कितनी थी, मेल फिशेस कितने थे हमारे पास? 5, और टोटल कितने थे? 13। तो आंसर कितना आ जाएगा? 5 अपॉन 13 मेल फिश। ठीक। क्वेश्चन नंबर 12 है हमारे पास, a game of chance consist of spinning an arrow which come to rest pointing at one of the numbers 1 2 3 4 5 6 7 8। देखो फिगर हमारे पास गिवन थी, 1 2 8 तक थे हमारे पास numbers, and these are equally likely outcome. सारे के सारे नंबर क्या थे ये? Equally likely outcomes. What is the probability that it will point at number first part था हमारे पास 8, सेकंड पार्ट था an odd number, third part था a number greater than 2 और फोर्थ पार्ट था अ नंबर लेस देन 9। तो पहला था प्रोबेबिलिटी ऑफ 8। तो सबसे पहले हम लिखेंगे जो चीजें हमारे पास क्या हैं गिवन। तो गिवन क्या था हमारे पास, पहले तो लिख लेंगे टोटल नंबर।
Total number of outcomes. तो कितने थे? One two three four five six seven eight, eight number थे हमारे पास, ठीक है। उसके बाद हमें फर्स्ट पार्ट क्या दिया था? प्रोबेबिलिटी ऑफ एट। तो हम लिखेंगे probability of getting eight, eight आने की प्रोबेबिलिटी। अब देखो एट सिर्फ वन टाइम आ सकता था, तो क्या लिखूंगी? वन अपॉन एट। आप साथ में फॉर्मूला भी लिखोगे, number of favourable outcomes upon में आएगा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, तो वन अपॉन एट। अब सेकेंड पार्ट था हमारे पास ऑड नंबर। तो देखो इन नंबर्स में ऑड नंबर कौन कौन से होते हैं हमारे पास? वन, थ्री, फाइव और सेवन। तो ऑड नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? क्या लिखोगे? Probability of getting odd number. तो ऑड नंबर देखो one two three four, four numbers थे जो ऑड थे हमारे पास, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने थे? एट। तो फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, आंसर कितना आ जाएगा? One upon two. नेक्स्ट क्या था? थर्ड पार्ट हमारे पास नंबर ग्रेटर देन टू। अब टू से बड़ी टर्म्स कौन कौन सी थी हमारे पास? पहले वो सिंपल नंबर लिखते हैं थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और एट। तो टोटल नंबर कितने हुए? One two three four five six, ये हो गए सिक्स नंबर। तो हम लिखेंगे probability of getting greater than two. तो कितने आएगा? One two three four five six, six upon eight. Again इसको डिवाइड करेंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, तो आंसर कितना आ जाएगा? Three upon four. Fourth part था हमारे पास number of less than nine. तो क्या लिखेंगे पहले? Number of less than nine. अब नाइन से छोटे नंबर, सारे के सारे नंबर क्या थे? छोटे। तो one two three four five six seven eight, ये सारे के सारे नंबर होंगे। अब लिखेंगे प्रोबेबिलिटी, तो आएगा probability of getting number, number less than nine. तो कितना होगा हमारे पास? One two three four five six seven eight. Number of outcome कितने थे? एट। अपॉन में कितना आएगा? एट। एट से एट कैंसिल होगा, कितना आएगा? वन। तो हम क्या लिखेंगे? Probability a number less than nine is equal to one. ठीक है, तो ये आंसर आ गया हमारे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास, a die is thrown once, find the probability of getting. Number one था हमारे पास अ प्राइम नंबर, सेकंड था हमारे पास a number lying between two and six, number third था हमारे पास एन ऑड नंबर। अब देखो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, जो चीज़ें हमारे पास गिवन है। अगर हम एक डाइस को थ्रो करते हैं तो नंबर कितने आते हैं हमारे पास, one two three four five six. तो क्या लिखेंगे आंसर में, when dice is thrown, is thrown number of possible outcome. तो पॉसिबल आउटकम्स क्या होंगे हमारे पास, नंबर ऑफ सैंपल स्पेस, तो एस से भी इसको आप डिनोट कर सकते हो, one two three four five और सिक्स, यही होते हैं सिक्स सैंपल स्पेस हमारे पास। ठीक है, अब फर्स्ट हमें बोला था प्राइम नंबर, तो सबसे पहले हम लिखेंगे प्राइम नंबर कौन-कौन से होते हैं हमारे पास। प्राइम नंबर देखो जिनके दो फैक्टर्स बनते हैं, तो एक टू थ्री और फाइव, ये नंबर क्या थे हमारे पास प्राइम नंबर। अब प्राइम नंबर की हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी थी, तो क्या लिखोगे, therefore probability, probability of getting prime number. तो फॉर्मूला क्या होता था हमारे पास, number of favourable outcome upon total number of outcome. तो कितने नंबर थे, वन टू थ्री, कितने लिखेंगे हम, थ्री, और टोटल नंबर कितने थे, सिक्स, तो three upon six, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, आंसर कितना आ जाएगा one upon two. Same second part था हमारे पास, बोला गया था number lying between, number lying between two and six, two और सिक्स के बीच में कितने नंबर लाइज करते हैं, तो थ्री फोर और फाइव, इसमें हम टू और सिक्स को इंक्लूड नहीं करेंगे। ठीक है, तो कितना आएगा हमारे पास, प्रोबेबिलिटी, आगे लिखेंगे probability of number lying between two and six, तो कितना होगा वन टू थ्री, तो थ्री अपॉन सिक्स ही आएगा, ये भी थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, आंसर कितना आ गया वन अपॉन टू। नेक्स्ट क्या था हमारे पास, थर्ड पार्ट ऑड नंबर। देखो द ऑड नंबर, तो सबसे पहले हम सिर्फ ऑड नंबर लिखेंगे। ऑड नंबर कौन से हैं, वन थ्री फाइव, तो वन थ्री और फाइव। और जब हम इसकी प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं तो probability of getting an odd number, तो वो कितना आएगा हमारे पास, नंबर ऑफ आउटकम अपॉन में टोटल नंबर ऑफ आउटकम। तो कितने नंबर थे ये भी, three upon six, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, कितना आ गया वन अपॉन टू। तो ऑड नंबर आने की प्रोबेबिलिटी भी कितनी होगी, वन अपॉन टू।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, one card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards, find the probability of getting number 1 a king of red color, number 2 a face card, third में था red, red face card, fourth में था the jack of heart, fifth में था अ स्पेड और सिक्स्थ में था द क्वीन ऑफ डायमंड्स। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम। सबसे पहले देखेंगे एक कार्ड में कितने, एक पैक में कितने कार्ड्स होते हैं, 52। तो टोटल कार्ड्स कितने थे हमारे पास, टोटल कार्ड्स लिख लेंगे हम 52। अब फर्स्ट क्या बोला गया था हमें, फर्स्ट हमें बोला था a king of red colour. तो सबसे पहले हम लिखेंगे रेड किंग कलर कितने होते हैं, रेड किंग, किंग कलर हमारे पास टू होते थे, एक डायमंड में होते हैं हमारे पास और एक हमारे पास हार्ट में होता है। तो जब प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, probability of getting red king, तो वो कितनी आएगी, number of favourable outcome upon में आएगा टोटल नंबर ऑफ आउटकम। तो रेड कलर के कितने होते थे टू, अपॉन में कितना आएगा फिफ्टी टू, डिवाइड कर लो, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो वन अपॉन ट्वेंटी सिक्स। तो क्या लिखेंगे, probability of red king is equal to one upon twenty six. Same second part था हमारे पास, फेस कार्ड बोला था कि फेस कार्ड की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो पहले तो देखो फेस कार्ड कितने होते हैं हमारे पास, फेस कार्ड हमारे पास होते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व होते थे। तो आगे लिखेंगे ट्वेल्व कार्ड्स वो होते कौन कौन से थे, मैं वैसे बताती हूँ। जे होते थे फोर, के होता था फोर और क्यू होता था फोर, ये वाले होते थे हमारे पास फेस कार्ड ट्वेल्व। अब प्रोबेबिलिटी जब निकालेंगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ फेस कार्ड, तो वो कितना आएगा हमारे पास twelve upon fifty two, fifty two होते थे टोटल कार्ड। तो इसको भी डिवाइड कर लो, कितना आ जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर वन ज़ा और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो आंसर आ जाएगा three upon thirteen. Probability of face card is equal to three upon thirteen. Third part था हमारे पास, हमें पूछा था रेड फेस कार्ड कितने होते थे, टोटल रेड फेस कार्ड जो थे। तो देखो रेड फेस कार्ड कितने होते हैं, रेड फेस कार्ड हमारे होते हैं टोटल सिक्स। कौन कौन से, हार्ट और डायमंड में जे होते थे टू, के होते हैं टू और क्यू भी होता है टू। तो two plus two plus two कितना हो गया हमारे पास सिक्स। और जब प्रोबेबिलिटी करेंगे, probability of getting red face card, तो वो कितना आएगा सिक्स अपॉन फिफ्टी टू। तो टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, कितना आ गया हमारे पास three upon twenty six. Probability of red face card three upon twenty six. Number four था हमारे पास only jack, only jack of heart बताना था हमें। तो पहले तो कितना होता है जैक ऑफ हार्ट, कितना होता है हमारे पास, जैक ऑफ हार्ट जो है वो हमारे पास होता है वन, एक ही होता है। तो जब प्रोबेबिलिटी लिखेंगे, प्रोबेबिलिटी किसकी लिखेंगे, जैक ऑफ हार्ट की, तो वो कितना आएगा one upon fifty two. Next था हमारे पास नंबर फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ क्या बोला हुआ था, अ स्पेड। अब स्पेड कितने होते हैं हमारे पास, स्पेड होते थे हमारे पास थर्टीन, तो पहले टोटल स्पेड लिखूंगी। टोटल स्पेड होते हैं हमारे पास थर्टीन, और जब प्रोबेबिलिटी की बात करें स्पेड की, S P A D E spade, तो वो कितना होता था हमारे पास, टोटल आ गया thirteen, number of favourable outcome thirteen, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने होते थे फिफ्टी टू, तो थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू, तो वन अपॉन फोर आ जाएगा हमारे पास। नंबर सिक्स पार्ट था हमारे पास द क्वीन ऑफ डायमंड्स। अब देखो क्वीन कितनी होती थी डायमंड में, एक ही होती है, तो क्या लिखेंगे क्वीन ऑफ डायमंड्स कितनी होती थी, एट, वन, एक ही होती थी। जब प्रोबेबिलिटी निकालेंगे क्यून, क्वीन ऑफ डायमंड्स की, तो फॉर्मूला क्या था हमारे पास, number of favourable outcome upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम, तो कितना आएगा one upon fifty two. Cards की क्या क्या डिस्क्रिप्शन होती थी वो मैंने आपको इंट्रोडक्शन की वीडियो में करवा दी थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे पास, five cards the ten jack queen king and ace of diamond are well shuffled with their face downwards. One card is the picked up at random. Number first था what is the probability that the card is the queen, क्यों क्वीन आने की प्रोबेबिलिटी बतानी थी। और सेकंड था हमारे पास if the queen is drawn and put aside what is the probability that the second card picked up. Number A बोला था फाइंड करने के लिए एन एस, और सेकंड बोला था क्वीन। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे जो हमारे पास चीजें क्या हैं गिवन। तो देखो फाइव कार्ड दिए हुए थे हमारे पास, टोटल कितने कार्ड्स थे, फाइव कार्ड्स, और फाइव कार्ड्स कौन कौन से थे, तो लिखेंगे फाइव कार्ड्स आर, एक तो टेन था, ठीक है, एक हमारे पास जैक था, एक हमारे पास क्वीन थी, और एक हमारे पास किंग था, और एक लास्ट क्या था, एस था हमारे पास। अब फर्स्ट क्या बोला था हमें, प्रोबेबिलिटी निकालनी थी क्वीन आने की, तो लिखोगे प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग क्वीन। तो फॉर्मूला क्या होता था, number of favourable outcome upon में लिखोगे टोटल नंबर ऑफ आउटकम। तो गेटिंग क्वीन, क्वीन की आने की प्रोबेबिलिटी कितनी थी, कितने टाइम्स आ रही थी वो, वन टाइम, और टोटल कार्ड्स कितने थे हमारे पास, फाइव। तो आंसर क्या होगा, one upon five. Second part था हमारे पास। अब सेकंड में कंडीशन दी हुई थी कि if the queen is drawn at put aside, queen को क्या करोगे आप, साइड में पहले ही रख लोगे, उसके बाद कार्ड जो लेफ्ट रहते हैं उनको आप शफल्ड करोगे। तो हम वो भी लिख लेंगे, if the queen is drawn and Put aside then there are, अब देखो क्वीन को हमने साइड में रख लिया तो टोटल कितने कार्ड्स रहे हमारे पास? फोर कार्ड। फोर कार्ड्स कौन कौन से थे? फोर कार्ड जो लेफ्ट रहे वो रहा एक तो टेन, एक रहा जैक, किंग और एंड एस, यही रहे फोर कार्ड्स हमारे पास। अब नंबर ए पार्ट्स हमें बोला था प्रोबेबिलिटी निकालनी थी गेटिंग एन एस की, तो probability getting an ace, ace कितने टाइम आ रहा था? वन। फॉर्मूला क्या होगा? Number of favourable outcome upon में आएगा टोटल नंबर ऑफ आउटकम, तो वन अपॉन में। अब देखो क्वीन को साइड में रखा था तो टोटल लेफ्ट कितने रहे थे हमारे पास? फोर कार्ड्स रहे थे, वन टू थ्री फोर, तो वन अपॉन फोर लिखोगे। सेकंड बी पार्ट था, हमें बताना था प्रोबेबिलिटी ऑफ क्वीन, तो देखो यहाँ पर क्वीन को पहले ही साइड में रख लिया था, तो हमारे पास क्या होगा? There is no queen, queen यहाँ पर है ही नहीं, तो फिर प्रोबेबिलिटी क्या होगी गेटिंग अ क्वीन की? गेटिंग अ क्वीन, क्वीन आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने थे? जीरो, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने थे? फोर, तो आंसर कितना आएगा? जीरो। तो probability a queen, probability queen आने की कितनी होगी? जीरो। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है क्लास, थैंक यू।